Life insurance premium, insurance premium एक एडजस्टमेंट होता है। इस एडजस्टमेंट को अभी रुक जाइए, पहले एक कर लेते हैं हम। पहले हम करते हैं omitted purchase, ठीक है, या फिर फिक्स एसेट्स, इसको भी समझ लेते हैं। ओमिटेड का मतलब क्या होता है? भूलना। ओमिटेड का मतलब होता है, का मतलब भूलना। और हमेशा याद रखना, हम भूलते तभी हैं जब हम उधार खरीदते हैं, नगद वाला हमेशा याद रहता है, ठीक है। उधार अगर किसी से लिया हो, किसी को पैसे देना हो तो भूल जाते हैं, भाई भूल गए थे नहीं दिया, ठीक है। तो अब मैंने किसी से सामान उधार खरीदा दुकानदार से, और अगर हम भूल गए तो एक तो हमारा जो परचेज है वो परचेज भूल गए तो कम लिखा होगा, तो एक तो इसे प्लस करना चाहिए आपको सही करने के लिए, और दूसरा आपने कैसा खरीदा होगा ये कब, क्रेडिट पे, तो एक लाइबिलिटी में चला जाना चाहिए, है ना, लाइबिलिटी में, लाइबिलिटी में प्लस हो जाना चाहिए। समझ में आ रही है बात आपको? यानी जब कभी भी भूलोगे, चाहे एसेट्स खरीद के भूल जाओ, चाहे आप कोई गुड्स खरीद के भूल जाओ, तो ऐसे सिचुएशन में दो ही इंपैक्ट होता है। या तो आप क्या करोगे, आ, एक तो अगर आप एसेट्स खरीद के भूलते हो तो एसेट्स के अंदर एड ऑन हो जाएगा और दूसरा लाइबिलिटी में चला जाएगा। अगर आप गुड्स को लेते हो तो परचेज में ऐड हो जाएगा और दूसरा लाइबिलिटी में चला जाएगा। तो उसी के ऊपर सारा का सारा एडजस्टमेंट था, ये रहा आपके सामने, देखिए समझा देता हूँ। omitted purchase का मतलब भूलना या फिक्स एसेट्स, ठीक है। अगर एसेट्स है, पहले हम गुड्स की बात कर लेते हैं। अगर गुड्स भूल गए, ये ट्रायल में कभी नहीं दिखा होगा, अगर हम भूल ही गए हैं तो ट्रायल में कहाँ से आएगा भाई, समझो ना। अगर ट्रायल के अंदर है आपके तो भूले ही नहीं आप, तो भूलने का मतलब है आपको ट्रायल में तो मिलेगा नहीं, हमेशा कहाँ मिलेगा, ऑलवेज एडजस्टमेंट में मिलेगा। तो अगर गुड्स भूलते हो तो एक क्या करोगे आप, ऐड कर दोगे कहाँ पे, परचेज में, दूसरा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में, ठीक है। अब एसेट्स पे थोड़ा सा पंगा आ जाता है डेप्रीशिएशन का, ठीक है ना। अगर एसेट्स में है तो एक तो ऐड होगा एसेट्स में और एक शो हो जाएगा बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में। अब एसेट्स में ऐड कर दिया लेकिन डेप्रीशिएशन का पंगा आ गया भाई। डेप्रीशिएशन आपको पता होगा अगर आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ा है थोड़ा सा, कि अगर छह महीने एसेट्स यूज किया तो उस पर छह महीने का लगेगा और चार महीने यूज किया तो चार महीने का। हो सकता है एसेट्स मैंने साल के बीच में खरीद के भूला हूँ, तो जब साल के बीच में मैंने एसेट्स खरीद के भूल गया मैं, तो जो पुराना एसेट्स है उस पर तो साल भर का लगेगा, लेकिन जो नए वाला खरीद के मैं भूल गया एसेट्स में ऐड तो होगा लेकिन उस नए वाले के ऊपर डेप्रीशिएशन कितना लगेगा, सिर्फ छह महीने का लगेगा या तीन महीने का लगेगा जितना यूज किया है। तो उस सिचुएशन में ऐड और यहाँ पे प्रॉफिट एंड, अ, बैलेंस शीट के लाइबिलिटी में आएगा। If date of purchase, uh, given then depreciation will be calculate according to date. अगर डेट ऑफ परचेज बोलता है कि भाई मैंने खरीदा जुलाई में, तो भैया जो भूले हो ना एसेट्स उससे जुलाई से लेकर मार्च तक डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करो, ठीक है।
In case date not given then ignore, तो आपको क्या करना है, इग्नोर करना है, डेप्रीशिएशन इग्नोर कर देना। अगर क्वेश्चन कहता है कि आपको इंक्लूडिंग नए एसेट्स पे टोटल पे डेप लगाना है तो उस केस में पूरे साल का डेप लगा देना होगा, ठीक है। तो दो कॉन्सेप्ट बन सकता है। अगर आपको डेप्रीशिएशन के बारे में उस सवाल में कुछ बोला ही नहीं, मान लो मैंने फर्नीचर खरीदा और फर्नीचर भूल गया और पूरे सवाल में डेप्रीशिएशन का एडजस्टमेंट भी नहीं है, तो पंगा ही नहीं है भाई, सिंपल कर दिया ऐड और इधर लाइबिलिटी में दिखा दिया। लेकिन आपको उसमें एडजस्टमेंट में बोलता है कि इस पे डेप्रीशिएशन चार्ज करना है, तो उस सिचुएशन के अंदर आपको डेट के अकॉर्डिंग चार्ज करना होगा और उस डेट के हिसाब से चलोगे। लेकिन अब एक तीसरा कॉन्सेप्ट और भी बन जाता है, एक और नोट लिख देते हैं। क्या हो सकता है कि आपको एडजस्टमेंट में डेप्रीशिएशन भी दे रखा है और डेट नहीं दे रखा, तो if given in adjustment depreciation should be charged, if given in adjustment depreciation on asset, अगर एडजस्टमेंट में बोल रहा है कि डेप्रीशिएशन लगेगा बट लेकिन date of purchase not given, अब यहाँ प्रॉब्लम आ गया ना, अगर नहीं कुछ बोल रहा तो इग्नोर कर रहे हैं, लेकिन आपको एडजस्टमेंट में है कि डेप्रीशिएशन लगाइए लेकिन डेट नहीं पता, तो ऐसे सिचुएशन में पूरे साल का लगाओगे। देन तब क्या करना है आपने, then depreciation calculate full year, full year, ठीक है ना, then depreciation calculate full year, correct, clear है यहाँ पे सारी चीजें, ठीक है। तो ये एडजस्टमेंट था हमारा डेप्रिसिएशन।